C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है Kaksha-7 की Ganit की पाठ्यपुस्तक का ध्वनि पाठ। अध्याय दो, भिन्न एवं Dashamlav, पृष्ठ अड़तालीस। प्रश्नावली दो दशमलव पाँच। एक, कौन बड़ा है? एक, शून्य दशमलव पाँच अथवा शून्य दशमलव शून्य पाँच। दो, शून्य दशमलव सात अथवा शून्य दशमलव पाँच। तीन, सात अथवा शून्य दशमलव सात। चार, एक दशमलव तीन सात अथवा एक दशमलव चार नौ। पाँच, दो दशमलव शून्य तीन अथवा दो दशमलव तीन शून्य। छः, शून्य दशमलव आठ अथवा शून्य दशमलव आठ आठ। दो, दशमलव का उपयोग करते हुए निम्नलिखित को रुपए के रूप में व्यक्त कीजिए। एक, सात पैसे। दो, सात रुपए सात पैसे। तीन, सतहत्तर रुपए सतहत्तर पैसे। चार, पचास पैसे। पाँच, दो सौ पैंतीस पैसे। तीन, एक, पाँच सेंटीमीटर को मीटर एवं किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। दो, पैंतीस मिलीमीटर को सेंटीमीटर, मीटर एवं किलोमीटर में व्यक्त कीजिए। चार, निम्नलिखित को किलोग्राम में व्यक्त कीजिए। एक, दो सौ ग्राम। दो, तीन हजार चार सौ सत्तर ग्राम। तीन, चार किलोग्राम आठ ग्राम। पाँच, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं को विस्तारित रूप में लिखिए। एक, बीस दशमलव शून्य तीन, दो, दो दशमलव शून्य तीन, तीन, दो सौ दशमलव शून्य तीन, चार, दो दशमलव शून्य तीन चार। छः, निम्नलिखित दशमलव संख्याओं में दो का स्थानीय मान लिखिए। एक, दो दशमलव पाँच छः, दो, इक्कीस दशमलव तीन सात, तीन, दस दशमलव दो पाँच, चार, नौ दशमलव चार दो, पाँच, तिरसठ दशमलव तीन पाँच दो। सात, दिनेश स्थान ए से स्थान बी तक गया और वहां से स्थान सी तक गया। ए से बी की दूरी सात दशमलव पाँच किलोमीटर है और बी से सी की दूरी बारह दशमलव सात किलोमीटर है। अयूब स्थान ए से स्थान डी तक गया और वहां से वह स्थान सी को गया। ए से डी की दूरी नौ दशमलव तीन किलोमीटर है और डी से सी की दूरी ग्यारह दशमलव आठ किलोमीटर है। किसने ज्यादा दूरी तय की और वह दूरी कितनी अधिक थी?
आठ, श्यामा ने पाँच किलोग्राम तीन सौ ग्राम सेब और तीन किलोग्राम दो सौ पचास ग्राम आम खरीदे। सरला ने चार किलोग्राम आठ सौ ग्राम संतरे और चार किलोग्राम एक सौ पचास ग्राम केले खरीदे। किसने अधिक फल खरीदे? नौ, अट्ठाईस किलोमीटर बयालीस दशमलव छह किलोमीटर से कितना कम है? पृष्ठ उनचास, दो दशमलव छह, Dashamlav संख्याओं का गुणन। रेशमा ने आठ रुपये पचास पैसे प्रति किलोग्राम की दर से एक दशमलव पाँच किलोग्राम सब्जी खरीदी। उसे कितने धन का भुगतान करना चाहिए? निश्चित रूप से यह आठ दशमलव पाँच शून्य गुणा एक दशमलव पाँच शून्य रुपये होगा। आठ दशमलव पाँच और एक दशमलव पाँच दोनों ही दशमलव संख्याएं हैं। इस प्रकार हमें एक ऐसी परिस्थिति मिलती है जहां हमें यह ज्ञात करने की आवश्यकता है कि दो दशमलवों को कैसे गुणा किया जाता है। आइए अब दो दशमलव संख्याओं के गुणन को सीखते हैं। सर्वप्रथम हम शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक ज्ञात करते हैं। अब शून्य दशमलव एक बराबर एक बटा दस, इसलिए शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक बराबर एक बटा दस गुणा एक बटा दस बराबर एक गुणा एक बटा दस गुणा दस बराबर एक गुणा सौ बराबर शून्य दशमलव शून्य एक। आइए इसका सचित्र निरूपण देखते हैं। आकृति दो दशमलव एक तीन, आकृति दो दशमलव तेरह। यह आकृति एक बटा दस छायांकित भाग को निरूपित करती है। भिन्न एक बटा दस दस समान भागों में से एक को निरूपित करती है। चित्र में छायांकित भाग एक बटा दस को निरूपित करता है। हम जानते हैं कि एक बटा दस गुणा एक बटा दस का अर्थ है एक बटा दस का एक बटा दस, इसलिए इस एक बटा दसवें भाग को दस बराबर भागों में बांटिए और इनमें से एक भाग को लीजिए। इस प्रकार हम पाते हैं आकृति दो दशमलव एक चार के एक बटा दसवें भाग के दस भागों में एक भाग बिंदु द्वारा चिन्हित वर्ग है, अर्थात यह एक बटा दस गुणा एक बटा दस अथवा शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक को निरूपित करता है। क्या बिंदु वर्ग को किसी दूसरी विधि से निरूपित किया जा सकता है?
आप आकृति दो दशमलव एक चार में कितने छोटे वर्ग पाते हैं? इसमें सौ छोटे वर्ग हैं। इस प्रकार बिंदु द्वारा चिन्हित वर्ग सौ में से एक को निरूपित करता है, अर्थात शून्य दशमलव शून्य एक को निरूपित करता है। अतः शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक बराबर शून्य दशमलव शून्य एक। आकृति दो दशमलव चौदह। इस आकृति में एक बटा दसवें भाग में दस भागों में एक भाग बिंदु है। यह एक बटा दस गुणा एक बटा दस अथवा शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक को निरूपित करती है। पृष्ठ पचास। ध्यान दीजिए, शून्य दशमलव एक गुणनफल में दो बार सम्मिलित है। शून्य दशमलव एक में दशमलव बिंदु के दाईं तरफ एक अंक है। शून्य दशमलव शून्य एक में दशमलव बिंदु के दाईं तरफ दो अर्थात एक जमा एक अंक हैं। आइए अब हम शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन ज्ञात करते हैं। हम पाते हैं शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन बराबर दो बटा दस गुणा तीन बटा दस। जैसे हमने एक बटा दस गुणा एक बटा दस के लिए किया है, वैसे ही आइए हम वर्ग को दस समान भागों में बांटते हैं और तीन बटा दस प्राप्त करने के लिए इनमें से तीन भागों को बाहर निकाल लेते हैं। फिर से इन तीन समान भागों में से प्रत्येक भाग को दस समान भागों में बांटिए और प्रत्येक में से दो ले लीजिए। इस प्रकार हम दो बटा दस गुणा तीन बटा दस प्राप्त करते हैं। बिंदु द्वारा चिन्हित वर्ग दो बटा दस गुणा तीन बटा दस अर्थात शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन को निरूपित करते हैं। आकृति दो दशमलव एक पाँच देखिए। आकृति दो दशमलव पंद्रह। इस आकृति में तीन बटा दसवें भाग में दस भागों में दो भाग में बिंदु है। यह दो बटा दस गुणा तीन बटा दस अथवा शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन को निरूपित करती है। क्योंकि सौ में से छह बिंदु द्वारा चिन्हित वर्ग हैं, अतः ये शून्य दशमलव शून्य छह को भी निरूपित करते हैं। इस प्रकार शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन बराबर शून्य दशमलव शून्य छह।
ध्यान दीजिए कि दो गुणा तीन बराबर छः और शून्य दशमलव शून्य छः में दशमलव बिंदु से दाईं तरफ अंकों की संख्या दो बराबर एक जमा एक है। जांच कीजिए कि क्या यह शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक के लिए भी उचित है। इन प्रेक्षणों का उपयोग करते हुए शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव चार ज्ञात कीजिए। शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक और शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन ज्ञात करते समय संभवतः आपने ध्यान दिया होगा कि सर्वप्रथम हमने दशमलव बिंदु की उपेक्षा करते हुए पूर्ण संख्याओं के रूप में गुणा किया था। शून्य दशमलव एक गुणा शून्य दशमलव एक में हमने पाया शून्य एक गुणा शून्य एक अर्थात एक गुणा एक। इसी प्रकार शून्य दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव तीन में हमने पाया शून्य दो गुणा शून्य तीन बराबर दो गुणा तीन। तब हमने सबसे दाईं तरफ के अंक से शुरू करते हुए और बाईं तरफ चलते हुए अंकों की संख्या को गिना। तब हमने वहां दशमलव बिंदु रखा। गिने जाने वाले अंकों की संख्या गुणा की जा रही दशमलव संख्याओं के दशमलव बिंदु के दाईं तरफ के अंकों की संख्या का योग करने पर प्राप्त होती है। आइए अब हम एक दशमलव दो गुणा दो दशमलव पाँच ज्ञात करते हैं। बारह एवं पच्चीस को गुणा कीजिए, हम तीन सौ अंक प्राप्त करते हैं। एक दशमलव दो और दो दशमलव पाँच दोनों में दशमलव बिंदु के दाईं तरफ एक अंक है, इसलिए तीन सौ में सबसे दाईं तरफ से एक जमा एक बराबर दो अंक गिन लीजिए, अर्थात दो शून्य, और बाईं तरफ चलिए, हम तीन दशमलव शून्य शून्य अर्थात तीन प्राप्त करते हैं। इसी प्रकार एक दशमलव पाँच गुणा एक दशमलव छः, दो दशमलव चार गुणा चार दशमलव दो ज्ञात कीजिए। पृष्ठ इक्यावन। दो दशमलव पाँच और एक दशमलव दो पाँच को गुणा करते समय सर्वप्रथम आप पच्चीस एवं एक सौ पच्चीस को गुणा करेंगे। प्राप्त गुणनफल में दशमलव रखने के लिए आप सबसे दाईं तरफ के अंक से शुरू करते हुए एक जमा दो बराबर तीन क्यों अंक गिनेंगे। अतः दो दशमलव पाँच गुणा एक दशमलव दो पाँच बराबर तीन दशमलव एक दो पाँच। दो दशमलव सात गुणा एक दशमलव तीन पाँच ज्ञात कीजिए।
प्रयास कीजिए। एक, ज्ञात कीजिए। एक, दो दशमलव सात गुणा चार, दो, एक दशमलव आठ गुणा एक दशमलव दो, तीन, दो दशमलव तीन गुणा चार दशमलव तीन पाँच। दो, प्रश्न एक में प्राप्त गुणनफलों को अवरोही क्रम में क्रमबद्ध कीजिए। उदाहरण सात, एक समबाहु त्रिभुज की भुजा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर है, इसका परिमाप ज्ञात कीजिए। हल, समबाहु त्रिभुज की सभी भुजाएँ समान होती हैं, इसलिए प्रत्येक भुजा की लंबाई बराबर तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर, अतः परिमाप बराबर तीन गुणा तीन दशमलव पाँच सेंटीमीटर बराबर दस दशमलव पाँच सेंटीमीटर। उदाहरण आठ, एक आयत की लंबाई सात दशमलव एक सेंटीमीटर और इसकी चौड़ाई दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर है। आयत का क्षेत्रफल क्या है? हल, आयत की लंबाई बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर, आयत की चौड़ाई बराबर दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर, इसलिए आयत का क्षेत्रफल बराबर सात दशमलव एक सेंटीमीटर गुणा दो दशमलव पाँच सेंटीमीटर बराबर सत्रह दशमलव सात पाँच वर्ग सेंटीमीटर। दो दशमलव छह दशमलव एक Dashamlav संख्याओं का दस, सौ और हजार से गुणन। रेशमा ने देखा कि दो दशमलव तीन बराबर तेईस बटा दस है, जबकि दो दशमलव तीन पाँच बराबर दो सौ पैंतीस बटा सौ। अतः उसने पाया कि दशमलव बिंदु की स्थिति पर निर्भर करते हुए दशमलव संख्या को दस अथवा सौ हर वाली भिन्न के रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। उसने सोचा कि यदि किसी दशमलव संख्या को दस अथवा सौ अथवा हजार से गुणा किया जाए तो क्या होगा। आइए देखते हैं क्या हम दशमलव संख्याओं को दस अथवा सौ अथवा हजार से गुणा करने का कोई प्रतिरूप यानी पैटर्न प्राप्त कर सकते हैं। नीचे दी हुई सारणी को देखिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। एक दशमलव सात छह गुणा दस बराबर एक सौ छिहत्तर बटा सौ गुणा दस बराबर सत्रह दशमलव छह।
एक दशमलव सात छह गुणा सौ बराबर एक सौ छिहत्तर बटा सौ गुणा सौ बराबर एक सौ छिहत्तर या एक सौ छिहत्तर दशमलव शून्य। एक दशमलव सात छह गुणा एक हजार बराबर एक सौ छिहत्तर बटा सौ गुणा एक हजार बराबर एक हजार सात सौ साठ या एक हजार सात सौ साठ दशमलव शून्य। दो दशमलव तीन पाँच गुणा दस बराबर डैश। दो दशमलव तीन पाँच गुणा सौ बराबर डैश। दो दशमलव तीन पाँच गुणा हजार बराबर डैश। बारह दशमलव तीन पाँच छह गुणा दस बराबर डैश। बारह दशमलव तीन पाँच छह गुणा सौ बराबर डैश। बारह दशमलव तीन पाँच छह गुणा हजार बराबर डैश। शून्य दशमलव पाँच गुणा दस बराबर पाँच बटा दस गुणा दस बराबर पाँच। शून्य दशमलव पाँच गुणा सौ बराबर डैश। शून्य दशमलव पाँच गुणा हजार बराबर डैश। पृष्ठ बावन। सारणी में गुणनफल के दशमलव बिंदु के विस्थापन को देखिए। यहाँ संख्याओं को दस, सौ एवं हजार से गुणा किया गया है। एक दशमलव सात छह गुणा दस बराबर सत्रह दशमलव छह में अंक वही हैं, अर्थात दोनों तरफ एक, सात और छह है। क्या आपने इसे दूसरे गुणनफलों में भी देखा है? एक दशमलव सात छह और सत्रह दशमलव छह को भी देखिए। दशमलव बिंदु दाईं अथवा बाईं किस तरफ विस्थापित हुआ है? ध्यान दीजिए, दस में एक के अतिरिक्त एक शून्य है। एक दशमलव सात छह गुणा सौ बराबर एक सौ छिहत्तर दशमलव शून्य में एक दशमलव सात छह एवं एक सौ छिहत्तर दशमलव शून्य को देखिए कि किस तरफ और कितने स्थानों से दशमलव बिंदु का विस्थापन हुआ है। दशमलव बिंदु दाईं तरफ दो स्थानों से विस्थापित हुआ है। ध्यान दीजिए, सौ में एक के अतिरिक्त दो शून्य हैं। क्या आप दूसरे गुणनफलों में भी दशमलव बिंदु का इसी प्रकार का विस्थापन देखते हैं? इस प्रकार हम कहते हैं कि जब किसी दशमलव संख्या को दस, सौ अथवा हजार से गुणा किया जाता है तो गुणनफल के अंक वही होते हैं जो अंक दशमलव संख्या में होते हैं, परंतु गुणनफल में दशमलव बिंदु दाईं तरफ उतने ही स्थानों से विस्थापित होता है जितना एक के अतिरिक्त शून्य होते हैं।
इन प्रेक्षणों के आधार पर अब हम कह सकते हैं कि शून्य दशमलव शून्य सात गुणा दस बराबर शून्य दशमलव सात, शून्य दशमलव शून्य सात गुणा सौ बराबर सात और शून्य दशमलव शून्य सात गुणा हजार बराबर सत्तर। क्या अब आप बता सकते हैं कि दो दशमलव नौ सात गुणा दस बराबर डैश, दो दशमलव नौ सात गुणा सौ बराबर डैश, दो दशमलव नौ सात गुणा हजार बराबर डैश। क्या अब आप रेशमा द्वारा भुगतान किए जाने वाली राशि अर्थात आठ दशमलव पाँच शून्य गुणा एक सौ पचास रुपये ज्ञात करने में उसकी सहायता कर सकते हैं? प्रयास कीजिए। ज्ञात कीजिए एक शून्य दशमलव तीन गुणा दस, दो एक दशमलव दो गुणा सौ, तीन छप्पन दशमलव तीन गुणा हजार। प्रश्नावली दो दशमलव छः। एक ज्ञात कीजिए। एक शून्य दशमलव दो गुणा छः, दो आठ गुणा चार दशमलव छः, तीन दो दशमलव सात एक गुणा पाँच, चार बीस दशमलव एक गुणा चार, पाँच शून्य दशमलव शून्य पाँच गुणा सात, छः दो सौ ग्यारह दशमलव शून्य दो गुणा चार, सात दो गुणा शून्य दशमलव आठ छः। दो एक आयत का क्षेत्रफल ज्ञात कीजिए जिसकी लंबाई पाँच दशमलव सात सेंटीमीटर और चौड़ाई तीन सेंटीमीटर है। तीन ज्ञात कीजिए। एक एक दशमलव तीन गुणा दस, दो छत्तीस दशमलव आठ गुणा दस, तीन एक सौ तिरपन दशमलव सात गुणा दस, चार एक सौ अड़सठ दशमलव शून्य सात गुणा दस, पाँच इकतीस दशमलव एक गुणा सौ, छः एक सौ छप्पन दशमलव एक गुणा सौ, सात तीन दशमलव छः दो गुणा सौ, आठ तैंतालीस दशमलव शून्य सात गुणा सौ, नौ शून्य दशमलव पाँच गुणा दस, दस शून्य दशमलव शून्य आठ गुणा दस, ग्यारह शून्य दशमलव नौ गुणा सौ, बारह शून्य दशमलव शून्य तीन गुणा हजार। चार एक दुपहिया वाहन एक लीटर पेट्रोल में पचपन दशमलव तीन किलोमीटर की दूरी तय करता है। दस लीटर पेट्रोल में वह कितनी दूरी तय करेगा?
पृष्ठ तिरपन। पाँच। ज्ञात कीजिए। एक, दो दशमलव पाँच गुणा शून्य दशमलव तीन, दो, शून्य दशमलव एक गुणा इक्यावन दशमलव सात, तीन, शून्य दशमलव दो गुणा तीन सौ सोलह दशमलव आठ, चार, एक दशमलव तीन गुणा तीन दशमलव एक, पाँच, शून्य दशमलव पाँच गुणा शून्य दशमलव शून्य पाँच, छः, ग्यारह दशमलव दो गुणा शून्य दशमलव एक पाँच, सात, एक दशमलव शून्य सात गुणा शून्य दशमलव शून्य दो, आठ, दस दशमलव शून्य पाँच गुणा एक दशमलव शून्य पाँच, नौ, एक सौ एक दशमलव शून्य एक गुणा शून्य दशमलव शून्य एक, दस, सौ दशमलव शून्य एक गुणा एक दशमलव एक। अभी आप सुन रहे थे Kaksha-7 की Ganit की ध्वनि पाठ्य पुस्तक। कार्यक्रम समन्वयक डॉक्टर राजेश कुमार निमेश, वाचन स्वर गौरव मारवा, तकनीकी समन्वयक बटिलैंग लिंगडो, तकनीकी सहायक मयंक कुमार, निर्माण सहयोग सौम्या मलिक, निर्देशन व निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति CIET NCERT नई दिल्ली, भारत।